हाल ही में एक ये जो शब्द उभर कर आया है, निकल कर आया है स्टार्टअप, उसके बारे में कंप्लीट पूरी डिटेल से हम बात करेंगे। स्टार्टअप क्या होता है, कैसे स्टार्टअप स्टार्ट किया जाता है, स्टार्टअप शुरू करने के लिए कौन-कौन सी मूलभूत आवश्यक चीज़ों का होना ज़रूरी है, स्टार्टअप से फंडिंग कैसे मिलेगी, स्टार्टअप में इन्वेस्टमेंट कैसे किया जाएगा, स्टार्टअप का मैनेजमेंट कैसे होगा, कंप्लीट पूरी डिटेल से आज के इस टॉपिक में हम बात करेंगे। यदि आप भी अपना कोई स्टार्टअप शुरू करना चाहते हैं तो उसमें किस प्रकार की रिस्क हो सकती है, क्या आपका स्टार्टअप फ़ायदे में रहेगा या नुकसान का सौदा रहेगा, स्टार्टअप का मैनेजमेंट कैसे होगा, जो भी आपके दिमाग में ऐसे कुछ जो क्वेश्चन हैं वो सब का आपको सॉल्यूशन मिलने वाला है आज के इस टॉपिक में। स्टार्टअप होता क्या है, किस प्रकार से आप स्टार्टअप शुरू करें। आजकल की युवा पीढ़ी नौकरी को कम महत्व देते देते हुए स्टार्टअप को ज़्यादा महत्व दे रही है। आखिरकार स्टार्टअप क्यों शुरू करना चाहती है आज की युवा पीढ़ी, क्या फ़ायदे हैं स्टार्टअप के, आप भी अपना एक स्टार्टअप करके कितना उसमें अर्न कर सकते हैं। स्टार्टअप क्या होता है, स्टार्टअप की यदि हम बात करें hindi में, नवोन्मेषण, नवाचार से ये मिलता जुलता शब्द है स्टार्टअप। अंग्रेजी में इसके मायने हैं अचानक उदय होना, स्टार्टअप यानी कि अचानक से उदय होना या उगना, आगे बढ़ना, आगे बढ़ना, उगना, ये सब स्टार्टअप के ही नाम हैं। इसके कारोबारिक मायनों की यदि हम बात करें तो नए और अनजाने बिजनेस मॉडल की खोज, इस अर्थ में नए किस्म के कारोबार से जुड़ी नई कंपनियों को स्टार्टअप कंपनी कहते हैं। भारत में ई रिटेल से जुड़ी ज़्यादातर नई कंपनियां स्टार्टअप हैं। इनके मालिक और प्रबंधन नए हैं, इनका काम करने का तरीका नया है। यह शब्द बीसवीं सदी के अंतिम वर्षों में डॉट कॉम बूम और बबल के वक्त ज़्यादा लोकप्रिय हुआ। इन कंपनियों के साथ विफलता और सफलता का भारी उतार चढ़ाव और जोखिम भी जुड़ा है। साथ ही इसके साथ इंटरनेट की नई तकनीकी का इस्तेमाल भी जुड़ा हुआ है। भारत में यह नया चलन है। अमेरिका में बिजनेस प्लान करना, नई कंपनी बनाना, उसके मार्फत भारी सफलता पाने का चलन पहले से है। अमेरिका की यदि हम बात करें तो अमेरिका के बिजनेस और इंजीनियरिंग संस्थानों से निकलकर छात्र कारोबार शुरू करने के बारे में सोचते हैं। भारत में अभी तक नौजवान युवा पीढ़ी नौकरी को वरीयता देती थी, लेकिन अब भारत में भी स्टार्टअप शुरू हो गए हैं। अब परिस्थितियां और स्थितियां बदल रही हैं। परंपरागत की जगह नए कारोबार के आविष्कार में फ़ायदे की गुंजाइश भी ज़्यादा है। इन दिनों स्टार्टअप के प्रति भारत के युवाओं में तेज़ी से रुझान बढ़ रहा है। वो भी अपना स्टार्टअप कर कर अच्छा अर्न कर रहे हैं। आप भी अपना एक स्टार्टअप शुरू कर सकते हैं। आई होप कि आपके लिए बहुत कारगर वीडियो सिद्ध होगा। आप बैंकिंग, फाइनेंस, इंश्योरेंस की किसी भी सर्विस के लिए घर बैठे हमसे सर्विस ले सकते हैं।
आप म्यूचुअल फंड करवाना चाहते हैं, SIP, life insurance, term plan, home loan, personal loan, credit card, income tax return यानी कि आईटीआर फाइल करवानी हो, व्हीकल इंश्योरेंस आपके स्कूटर, मोटरसाइकिल, एक्टिवा या किसी भी आपके व्हीकल का इंश्योरेंस करवाना हो तो भी आप नीचे हुए नंबर से संपर्क कर सकते हैं, या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया है उसके माध्यम से आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। ऐसे ही महत्वपूर्ण टॉपिक मैं नियमित आप लोगों के साथ लेकर आता रहता हूं। आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। घंटी वाले निशान पर क्लिक, क्लिक अवश्य करें जिससे लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको सब, सबसे पहले मिल पाए। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।